Open door button. Arizona screen recorder.
नमस्ते रिकॉर्डिंग क्लब, मैं आरसी संदीप। आज 31 मार्च 2022 को रिकॉर्डिंग क्लब यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। और आप सोच रहे होंगे कि फिर क्या लेकर के आ गया ये नया। नया तो क्या साथियों, है तो सब कुछ वही जो आप सब जानते हैं। और वैसे रिकॉर्डिंग क्लब में हर रोज़ कुछ ना कुछ नया होता है और रिकॉर्डिंग क्लब की हर गतिविधि में अपने आप में कोई ना कोई नयापन भी ज़रूर होता है। चलिए, ज़्यादा पहेलियाँ नहीं बुझाऊँगा, बता देता हूँ। महीने की अंतिम तारीख को हम लोगों ने ये सोचा है कि एक आ, आप सबके लिए एक ऐसा वीडियो लेकर के आएँ, एक इन्फॉर्मेटिव, जिसमें हर महीने रिकॉर्डिंग क्लब ऐप पर कौन-कौन सी नई बुक्स अपलोड हुई हैं और क्या कुछ नया है, उसकी इन्फॉर्मेशन आप सबके साथ साझा कर दें। तो इसीलिए आज का ये वीडियो, आज इकतीस तारीख है, अंतिम दिन है, तो ये वीडियो आप सबके लिए। और अगले महीने यानी 30 अप्रैल को भी फिर हम लेकर के आएंगे कि अप्रैल महीने में कितनी बुक्स अपलोड कर पाते हैं। आप सब जानते ही हैं कि 18 नवंबर 2021 को रिकॉर्डिंग क्लब ऐप लॉन्च किया गया। रिकॉर्डिंग क्लब के पांचवें कन्वेंशन में, जो कि दाहोद गुजरात में आयोजित किया गया ब्लाइंड वेलफेयर काउंसिल के साथ में। उसके बाद में जनवरी 2022 में हम इसका अपडेट लेकर के आए और तब से ऑडियो बुक्स का सेक्शन हमने इसमें इंक्लूड कर दिया। पहले न्यूज़पेपर का था और ऑडियो बुक्स के आने के बाद दोस्तों पंद्रह बीस दिन बाद कुछ ऐप में एरर आया और जो भी बुक्स हमने अपलोड की थी वो सब डिलीट कर दी, डिलीट हो गई मतलब। तो करीब करीब फिर फरवरी महीने से हमने वापस बुक्स अपलोड करना शुरू किया और दो महीने में हमने अभी तक कितनी बुक्स अपलोड कर ली हैं ये आपको बता देते हैं ज़रा। अभी तक हम लगभग सत्रह अठारह बुक्स इस ऐप पर अपलोड कर चुके हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको दे देते हैं। शायद किसी साथी को इन सब से हेल्प मिले।
Navigation bar. Back button. Home button.
तो अब बिना किसी और फॉर्मेलिटी के सीधा ऐप में चलते हैं और ऐप में भी ऑडियो बुक्स के सेक्शन में चलते हैं।
One UI home. Home. Picture. Documents. Recording club. Five notifications. Recording club. Open navigation. Audiobooks button. List.
आ गए हम ऑडियो बुक्स में।
There are five categories. Audiobooks. Home.
यहाँ पर अभी पांच कैटेगरीज हैं ऑडियो बुक्स में।
Back button of the list.
जैसे ही आप जाते हैं तो सबसे पहली category
Audiobooks. College education. List.
College education, सारे यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस के लोगों के लिए। अब इस कॉलेज एजुकेशन में, क्योंकि इस ऐप का जो लेआउट है उसको भी समझना बहुत ज़रूरी है।
Audiobooks. College education. List.
हम कॉलेज एजुकेशन में जाते हैं।
Heading. Zero percent. Progress bar out of list. There are one categories. Categories. Back button.
अब इसमें एक कैटेगरी फ़िलहाल है। आप सोच रहे होंगे कि अब इसमें कैसे पता चलेगा, तो हमने इसमें आपके लिए सुविधा कर दी है।
जो यूनिवर्सिटीज़ राजस्थान की हैं तो वो राजस्थान के फोल्डर में आएंगी, जो यूनिवर्सिटीज़, अ, हरियाणा की हैं वो हरियाणा के फोल्डर में आएंगी, यानी स्टेट वाइज यहाँ पर फोल्डर आएंगे। चलिए पहला फोल्डर क्या है जो एक कैटेगरी का बना हुआ है।
Categories. Passbooks. College education. List.
अ-, अच-, ओके, यहाँ पर दो कैटेगरीज आएंगी, पासबुक और टेक्स्ट बुक्स। तो अभी हम पासबुक में चलते हैं। अभी पासबुक आ गई है, टेक्स्ट बुक भी आ जाएगी।
Heading. 0% progress bar out of list. There are one categories.
अब यहाँ पर State wise हमने डाला है,
Categories. Back button. Categories. Rajasthan. Passbooks. College education.
देखिए Rajasthan, ठीक है।
List.
अब इसमें चलते हैं,
Heading. 0% progress bar out of list. There are one categories. Categories. JNV. J. Narayan Vyas University. Jodhpur. List.
इसमें एक यूनिवर्सिटी है जे एन वी यानी जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी जोधपुर, राजस्थान में है ये। तो इस यूनिवर्सिटी की बुक अपलोड कर दी गई है, इसीलिए ये यूनिवर्सिटी आई है। ध्यान देना, हम पासबुक की category में हैं अभी, Passbook या कहीं कहीं गाइड बुक्स भी बोलते हैं।
Heading. 0% progress bar out of list. There are one categories. Categories. Back button. Categories. DAJNV. List.
अब यहाँ पर B A, M A, B A, L L B कुछ भी हो सकता है, तो B A bachelor of arts,
Heading. 0% progress bar out of list. There are one categories. Categories. Back button.
इसमें भी एक कैटेगरी है, वो क्या, B A first year, B A first, first year से हमने शुरुआत की है, इसमें चलते हैं।
Categories. BA first year. JNV. List. Heading. 0% progress bar out of list. There are one books. Books. Back button.
इसमें एक बुक है फिलहाल,
Books. History. Paper 1. BA first year. JNV. Golden series.
History Paper 1, और अब ये हिस्ट्री की कौन सी बुक है वो भी देख लेते हैं।
List. Books out of list. History.
इतिहास का Paper 1 है, ये तो पता लग गया हमें बीए First year के लिए, है ना।
Paper 1. BA first year. JNV. Golden series. List.
लेकिन अब ये पेपर कहाँ से कहाँ तक है, क्या है, ये भी आपको बता देते हैं।
Heading. 0% progress bar out of list. The book is loaded successfully. Chapters. Back button.
अब ये बुक Load हो गई है, यहाँ पर चैप्टर्स आ गए हैं। सबसे पहली फाइल होती है हमारी, लगभग सेम हर बुक में सेम होती है।
विषय सूची इतिहास प्रथम प्रश्न पत्र जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय बीए प्रथम वर्ष भारत का इतिहास प्रारंभ से एक हजार दो सौ छह ईस्वी तक।
List.
देखिए इसने बोला है इतिहास, प्रथम पश-, प्रश्न पत्र, भारत का इतिहास प्रारंभ से 1206 ईस्वी तक। अब जिनको भी इस, इस तरह की बुक की आवश्यकता है, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी के हों, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि पेपर घूम फिर करके कहीं ना कहीं मिल जाते हैं। तो राजस्थान में भी जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हिस्सा इनमें होगा ही होगा, तो आपके लिए लाभदायक हो सकता है। अब ये प्रारंभ से 1206 ईस्वी तक आपको कुछ देखना हो, सबसे पहली फाइल में विषय सूची और इन्फॉर्मेशन ये सब होता है।
विषय सूची इतिहास एक दशमलव एक इतिहास जानने के साधन।
पहला जो यूनिट है उसका पहला टॉपिक इतिहास को जानने के साधन। अब ये टॉपिक 1 है, यानी लेसन 1 है, चैप्टर 1 है, अध्याय 1 है और यूनिट भी 1 है, तो इसलिए हमने इसमें लिखा 1.1, ठीक है।
विषय सूची एक दशमलव एक इतिहास जानने के साधन। एक दशमलव दो पाषाण युग एवं पुरापाषाण युग।
1.2 यानी यूनिट 1 है और दूसरा अध्याय है उसका, आ,
एक दशमलव एक।
इतिहास जानने के साथ एक दशमलव दो पाषाण युग एवं पुरापाषाण युग।
पाषाण युग एवं पुरा पाषाण युग।
एक दशमलव तीन है मध्य एक दशमलव चार एक दशमलव तीन है मध्य पाषाणकालीन संस्कृति।
तीसरा लेसन जो है इसमें वो है मध्य पाषाणकालीन संस्कृति।
एक दशमलव चार टॉपिक है ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति।
फिर है ताम्रपालीन संस्कृति,
एक दशमलव तीन एक दशमलव चार टॉपिक है ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति।
ताम्र पाषाणकालीन संस्कृति।
एक दशमलव चार टॉपिक है दो दशमलव एक हड़प्पाकालीन संस्कृति एवं सभ्यता।
अब दूसरी इकाई शुरू हो गई यहाँ पर, तो उसमें लिखा है दो दशमलव एक, दो पॉइंट एक, यानी ये हड़प्पाकालीन
एक दशमलव चार टॉपिक है दो दशमलव एक हड़प्पाकालीन संस्कृति एवं सभ्यता। एक दशमलव दो दशमलव एक हड़प्पाकालीन संस्कृति एवं सभ्यता।
हड़प्पाकालीन सभ्यता एवं संस्कृति।
एक दो दशमलव दो दशमलव दो टॉपिक है दो दशमलव तीन उत्तर वैदिक कालीन सभ्यता।
इस तरह से ये पूरा पेपर है और लास्ट में इसमें एक इम्पोर्टेंट बात, दोहराने के संकेत और लिखा है
दो दशमलव चार पाँच पाँच दशमलव आठ दोहराने के संकेत। पाँच दशमलव दोहराने के संकेत पुस्तक समाप्त।
और पुस्तक समाप्त। ठीक है, तो ये आप इसमें देख सकते हैं कुल मिलाकर के।
Navigation bar. Back button. Up.
अब यहाँ से हम सीधा बाहर आएंगे,
History. Paper one. BA first year. JMD. Golden series. List. Navigation bar. Back button. Out of list.
Books के बाहर आते ही सीधा हम आ जाएंगे Categories पे।
Heading. 0% progress bar. There are five categories. Audiobooks. Home. Back button.
पांच कैटेगरीज जहाँ से हम चले थे वहीं आ गए हैं वापस सीधे। कॉलेज एजुकेशन में केवल एक बुक आई है, देख ली हमने।
College education competitive exams.
Competitive exam का अभी फोल्डर खाली है।
RC Academia. RC monthly magazines.
फिर आरसी कहानियों को अभी हम छोड़ रहे हैं, Are RC monthly magazine में आते हैं।
RC Academia. RC monthly magazines. Heading. 0% progress bar out of list.
इसमें देखिए आप, जो Magazines रिकॉर्डिंग क्लब की तरफ से प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आवश्यक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जो करंट अफेयर्स की या जीके की जो इंपॉर्टेंट मैगजीन्स हैं, पहली मैगजीन है इसमें क्रोनोलॉजी, अभी एक ही अपलोड हुई है, मतलब Magazine एक है।
There are one categories. Categories. Back button. Chronology and list. Heading. 0% progress bar out of list.
और इसमें भी एक Category है 2022, यानी 2022 से हमने शुरू किया।
There are one categories. Categories. Back button. 2022. Chronology and list.
पहले ही हमने कहा था कि हम जनवरी 2022 से शुरू करेंगे।
Heading. 0% progress. Books. Back button. Chronology. Chronology. January chronology. February 2022.
देखिए क्रोनोलॉजी जनवरी 2022 और
Chronology. January 2022. Chronology. February 2022.
फरवरी 2022 दोनों आ गई हैं।
Chronology. January 2022.
अब इसमें टॉपिक्स आप आपने पढ़ी हो तो आप जानते होंगे, लेकिन चलो बता देते हैं।
Heading. 0% progress bar. Back button.
एक विषय सूची जनवरी 2022 एक मासिक घटनाओं का सार संग्रह स्मरणीय तथ्य।
पहली तो विषय सूची, मासिक घटनाओं का सार संग्रह, अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, राष्ट्रीय परिदृश्य, अंतरिक्ष एवं रक्षा प्रौद्योगिकी, आर्थिक परिदृश्य, प्रादेशिक, ये महीने भर का पूरा इसमें लेखा जोखा होता है।
दो टॉपिक है अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य। तीन टॉपिक है राष्ट्रीय परिदृश्य। चार अंतरिक्ष एवं रक्षा प्रौद्योगिकी। पाँच टॉपिक है आर्थिक परिदृश्य। छह टॉपिक है प्रादेशिक परिदृश्य।
इस तरह से तो ये तीन किताबें हो गई total, दो Chronology हो गई जनवरी फरवरी की, एक हमने कॉलेज की बुक बताई आपको।
Navigation bar. Back button out of list. Books. Chronology. January 20. Navigation bar. Back button. Heading.
बाहर आ जाते हैं
0% progress bar. There are five categories. Audiobooks. Home. Back button.
वापस, हम Categories पे आ गए।
RC school education.
अब आ जाते हैं स्कूल एजुकेशन में, जो सबसे पहले हमने अपलोड किया था।
Heading. 0% progress bar out of list. There are two categories. Categories. Back button.
School education में फ़िलहाल दो कैटेगरीज हैं, कौन कौन सी हैं?
NCERT.
NCERT और Open board Rajasthan, यानी राजस्थान ओपन बोर्ड अभी इसमें कुछ अपलोड किया नहीं है हमने, राजस्थान ओपन बोर्ड खाली है ना।
Open border Rajasthan. NCERT.
NCERT
Heading. 0% progress bar out of list. There are two categories.
इसमें दो Categories हैं, Passbook और टेक्स्ट बुक।
Categories. Back button.
तो हम पहले टेक्स्ट बुक देख लेते हैं।
Passwords. Textbooks. NCERT. Hindi medium. Heading.
0% progress bar out of list. There are one categories. Categories. Back button.
इसमें एक कैटेगरी है Class twelfth, यानी कक्षा बारह की ही एक टेक्स्ट बुक अपलोड हुई है।
Class 12. Textbooks. NCERT. Hindi medium. List. Heading. 0%. Books. History. Class 12. Textbooks. Hindi medium.
History कक्षा बारह की, भाग इतिहास को जानने के कुछ विषय, भाग एक, भाग दो, भाग तीन, एनसीईआरटी जहाँ जहाँ भी चलता है वहाँ पर ये टेक्स्ट बुक आप सबके लिए उपयोगी साबित हो सकती है।
NCERT. List. Heading. 0% progress bar out.
और इस बुक को
अध्याय अध्याय तीन बंधुत्व जाति अध्याय अध्याय एक इनके मन के तथा अस्थियाँ।
देखिए, इसमें अध्याय एक, ईंटें मन के तथा अस्थियाँ, राजा किसान और नगर, विषय सूची, इस तरह से आप
अध्याय दो राजा किसान और नगर। अध्याय एक विषय सूची भारतीय इतिहास के कुछ विषय भारतीय।
Navigation bar. Back button.
इसको देख सकते हैं, है ना।
Books. History. Navigation bar. Back button out of list.
चलिए, ये भी एक Book हो गई, यानी चार पुस्तकें हो गई।
Heading. 0% progress bar. There are five categories. Audio books. Home. Back button.
अब हम बाहर आ गए, स्कूल एजुकेशन में जाएंगे।
School education. List. Heading. 0% progress bar out of NC open border Jasmine. NCERT. There are two categories.
आप लोग भी suggestion दे सकते हैं Comment box में भी कौन-कौन सी बुक्स आपको चाहिए इस ऐप में, और अगर इसके लेआउट पे कुछ चेंजेस करने हों तो आप बताएंगे नहीं तो हमें पता कैसे चलेगा, है ना।
Categories. Back button out of list. Passbooks. NCERT. Hindi medium. Passbooks. NCERT. Hindi medium.
इस ऐप को इंस्टॉल करें और अधिक से अधिक साथियों तक पहुंचाएं।
Textbooks. Passbooks. NCERT. Hindi. Heading.
अब हम Passbook में चल रहे हैं, तो अभी तक हमने आपको टोटल चार बुक्स बता दी हैं।
0% progress bar out of list. There are four categories. Categories. Back button.
पासबुक में देखते हैं कितनी बुक्स हैं।
Class 10. Class 11. Class 10. Passbooks. Class class 6. Passbooks. NCERT.
Class six में चलें, सबसे पहले क्लास सिक्स में चलते हैं।
Heading. 0% prog. Books. Back button. Social science. Class 6. Passbooks. And list. And list.
Social science यानी सामाजिक विज्ञान की एक पासबुक यहाँ पर गाइड बुक पासबुक जो आप बोलें एनसीईआरटी की अपलोडेड है। तो ये जो लोग सिक्स्थ में पढ़ाते हैं उनको काम आएगी। और पहली से पाँचवीं तक की बुक्स हम इस ऐप पर अपलोड कभी नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा ये मानना है कि वो बहुत ही इनिशियल स्टेज होता है, वहाँ पे किसी तरीके से मैनेज किया जा सकता है। और फिर हम ये भी सोचते हैं कि शायद इससे थोड़ा बहुत ब्रेल वेल पढ़ें लोग, तो इसलिए पहली से पाँचवीं हम अपलोड नहीं करेंगे। छठी क्लास से ऊपर ही हम इसमें अपलोड करेंगे। तो सिक्स्थ क्लास की ये सामाजिक विज्ञान की बुक यहाँ पर passbook की Category में है।
Social science. Class 6. Navigation bar. Back button out of list.
तो पांच किताबें हो गई।
Back button. Heading. Z. Audio books. Audio books. School education.
ये एक बग है, इसमें वापस हम मेन कैटेगरी में आ गए, NCERT
There are two categories. NCERT and list. There are two categories. Back. Passbooks. NCERT. Hindi medium.
Passbook में आ गए।
There are four categories. Back button out of list.
अब
Class 11. Class 12. Class 6. Passbooks. NCERT.
Class six हो गया, अब Class Class tenth में चलते हैं।
Class 12. Class 11. Class 10. Passbooks. Heading. 0% progress bar out of list. There are two books. Books. Back button.
दो बुक्स हैं यहाँ पर,
Sanskrit science. Class 10. Sanskrit. Class 10.
Sanskrit की Passbook है और साइंस की पासबुक है, ठीक है।
Passbooks. NCERT.
ये दोनों तो टोटल आ, कितनी बुक्स हो गई, दो और दो चार और एक पाँच और ये दो सात किताबें हो गई टोटल, ठीक है। यहाँ तक अब बाहर आते हैं।
Navigation bar. Back button.
Eleventh और ट्वेल्थ में चार चार किताबें अपलोड की गई हैं Passbook की कैटेगरी में, बता देते हैं आपको।
Heading. 0% progress bar. There are five categories. Audio books. Home. Back button. R school education. Heading. Categories. NC open border Jasmine. NCERT. There are two categories. Categories. Textbooks. NCERT passbooks. N. There are four categories. Categories. Class 11. Class 12. Passbooks. N. Class 11. Passbooks. NCERT. Class 12.
Class twelfth पहले बता देता हूँ, बोर्ड की Class है।
Passbooks. N. Heading. 0% prog. Books. Back button. Hindi Hindi Fish. Hindi Area. Class 12. Passbooks.
Hindi अनिवार्य, Hindi विशेष, political science, Sanskrit साहित्य।
NCERT. Hindi Fish. Hindi Area. Class Hindi Fish. Class 12. Political science. Class 12. Passbooks. Hindi Sanskrit Sahitya. Class 12. Passbooks.
Political science, Hindi, political science, Sanskrit, India, class 12, passbooks, NCERT.
यानी ये चार किताबें हैं, संस्कृत की भी पासबुक है, हिंदी अनिवार्य, हिंदी विशेष की है और पॉलिटिकल साइंस की है।
Navigation bar, back, button, out of list. Heading, 0%. School education, list.
अब हम eleventh class को देख लेंगे।
There are two categories, categories, and open board Rajasthan, NCERT. There are two categories, categories, textbooks, NC passbooks. N- There are four categories, categories, class 12, class 10, passbooks. Class 11. There are four books, books, back, button, out of list.
यहाँ भी चार किताबें हैं,
Hindi and Hindi Vishish, Hindi and Area, class 11, passbooks, NCERT. Hindi Vishish, Hindi and Area, class 11, passbooks, NCERT.
Hindi अनिवार्य, हिंदी विशेष,
Hindi Vishish History, class 11, passbooks, Hindi Political, Hindi Vishish, class history, class 11, passbooks, Hindi Medium, NCERT.
हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस।
Political Science, class 11, passbooks, Hindi Medium, NCERT.
ट्वेल्थ में हिस्ट्री की पासबुक नहीं है, लेकिन उसके लिए हमने टेक्स्ट बुक अपलोड कर दी है और संस्कृत की पासबुक है। इलेवेंथ में संस्कृत नहीं है, टेंथ में भी संस्कृत है। तो टोटल ये हो गई फिफ्टीन बुक्स हो गई कुल मिलाकर के, ठीक है।
Navigation bar, back, button, out of list.
तो ये है साथियों।
Heading, 0% progress bar.
अब इसके अलावा एक फोल्डर हमने छोड़ दिया था, आरसी कहानियाँ।
Navigation bar, back, audio, RC, RC, and competitive exams, RC, Academia.
इसमें आप देखिए आदरणीय शिवराज गोयल सर की भी कहानियाँ आपको देखने को मिलेंगी आने वाले समय में।
There are two categories, categories, back, button, out of list. Writer, J. Writer, Shivraj Goel, sir. Writer, J. Aswani. Writer, Shivraj Goel, sir.
और जयंती मैडम के द्वारा लिखी गई बहुत सारी कहानियाँ तो हैं ही, आप लोग सुनते हैं ऑडियो ट्रांसक्रिप्ट की हुई यानी ध्वनियांकित की गई, वो ऑडियो बना करके ही अपनी कहानियाँ जयंती मैडम प्रस्तुत करती हैं। तो अभी यहाँ पर तीन कहानियाँ हैं।
Writer, writer, Shivraj Goel, sir. Writer, J. Aswani.
जयंती आसमानी वाले फोल्डर में आप जाएंगे,
Heading, 0%. Books, Navigation, Kahani Sanskrit, list.
नवरंग कहानी संग्रह, यहाँ पर एक फोल्डर आ रहा है।
The book is loaded successfully. Chapters.
कहानी कहानी सौ कहानी होली दस साल बाद।
कहानी होली दस साल बाद, कहानी सौतेली माँ और उर्स का मेला, ये तीन कहानियाँ फ़िलहाल यहाँ पर मौजूद हैं।
कहानी सौतेली माँ। तीन कहानी उसका मेला।
Navigation bar, back, button, up.
तो ये इस महीने यानी इकतीस मार्च तक रिकॉर्डिंग क्लब पर पुस्तकों का जो अपडेट है वो दिया आपको।
Books, Navigation, Kahani Sanskrit. Navigation bar, back. Heading, zero, there are five categories. Audio books, school education.
कुछ और बता देते हैं इन्फॉर्मेशन आपको।
RC, RC monthly magazines. Navigation bar, back, button.
यहाँ पर हमने न्यूज़पेपर्स में तेरह न्यूज़पेपर्स आते हैं, आप जानते ही हैं।
Recording club. Newspapers, button, list. Loading, 0% progress bar, out of list. 0 1, Rajasthan Patrika, list.
राजस्थान पत्रिका ये देश का जाना माना हिंदी का अखबार है, लगभग बीस बाईस एडिशन है इसके टोटल। नाम राजस्थान है, कहीं पर पत्रिका होता है, कहीं पर राजस्थान पत्रिका है।
0 2, Gujarat Amateur.
और दूसरा है गुजरात समाचार, ये गुजराती भाषा का न्यूज़पेपर।
0 3, Economic Times.
तीसरा इकोनॉमिक टाइम्स इंग्लिश में।
0 4, Dainik Bhaskar.
चौथा दैनिक भास्कर हिंदी में, और दैनिक भास्कर टीटीएस की वॉइस में प्रस्तुत किया जाता है।
0 5, Times of India. 0 4, Dainik Bhaskar. 0 5, Times of India.
टाइम्स ऑफ इंडिया ये भी रिकॉर्ड करवाते हैं हम लोग इंग्लिश में।
0 6, The Hindu.
द हिंदू ये टीटीएस की वॉइस में दिया जाता है छठे नंबर पे।
0 7, RC News.
ज़ीरो सेवन आरसी न्यूज़ ये हमारे ही टीम के साथी विनोद गढ़वाल जी तैयार करके प्रस्तुत करते हैं, अभी कुछ दिन से बंद है हालांकि।
0 6, 0 7, RC News. 0 8, Indian Express.
आठवें नंबर पे है इंडियन एक्सप्रेस इंग्लिश का न्यूज़पेपर ह्यूमन वॉइस में।
0 9, Maharashtra Times.
महाराष्ट्र टाइम मराठी भाषा का न्यूज़पेपर।
10, Dainik Jagran.
दैनिक जागरण हिंदी का बहुत ही प्रसिद्ध समाचार पत्र।
0 9 10, Dainik Jagran. 13, Business Line.
फिर है बिजनेस लाइन, ये भी इंग्लिश का न्यूज़पेपर।
14, Lok Sabha.
लोकसत्ता ये भी मराठी भाषा का बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध समाचार पत्र।
14, 15, Financial Express.
फाइनेंशियल एक्सप्रेस इंग्लिश में। तो ये कुल मिला के तेरह तरह के न्यूज़पेपर्स अभी यहाँ दिए जा रहे हैं और चार भाषाएं हिंदी, इंग्लिश, गुजराती और मराठी।
Navigation bar, back, button.
तो काफ़ी कुछ करने का इरादा है दोस्तों, आप सबका सहयोग मिलेगा।
Recording club. Audio books, button. Newspapers, button.
तो अब नेविगेशन ड्रॉअर में भी आपको थोड़ा सा अपडेट कर देते हैं।
Open navigation door, button. Menu, navigation.
Account. RC matrimonial meet.
यहाँ पे पहला पहला ऑप्शन है matrimonial meet, RC matrimonial meet. अगर आप विवाह परिचय सम्मेलन जो कि हर महीने के चौथे रविवार को आयोजित किया जाता है उसमें भाग लेना चाहते हैं तो यहीं से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। इस पर क्लिक करते एक फॉर्म खुलेगा, उस फॉर्म में आप अपना फ़ोटो अपलोड करके फॉर्म को सबमिट कर दें, आपकी रिक्वेस्ट हमारे पास आ जाएगी।
Be my writer.
बी वाई राइटर, यानी आप देश भर में कहीं भी हैं, आपको स्क्राइब की ज़रूरत है तो हम आपको स्क्राइब प्रोवाइड करवाएंगे।
Account. Others.
और और आवर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, इसमें सारे हमारे व्हाट्सएप पे कैसे जुड़ना है, यूट्यूब चैनल, फेसबुक का पेज, ये सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है।
Our social media contact us. Our social others. Our social contact about us. Con- our social media platforms. Contact us.
कॉन्टैक्ट अस भी यहाँ पर है, यहाँ से आप कॉल कर सकते हैं हमारे मोबाइल और ऑफिस के लैंडलाइन नंबरों पे।
About us. Privacy policy. About us.
About us, privacy policy.
Privacy policy.
तो ये दोस्तों एक प्रयास है कि आप ऐप से जुड़े रहें और अब अगले महीने यानी अप्रैल के अंतिम दिन, कोशिश यही रहेगी कि अंतिम दिन अप्रैल के अब कितनी बुक्स हम अपलोड कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं, ये संख्या कुछ बढ़ती है नहीं बढ़ती है, ये सब आपके लिए लेकर के आएंगे हम लोग ब्यौरा।
Navigation bar. Back. One UI home. Navigation bar. Back button. One UI home. File camera. Out of Internet. Play console. And pager. App screen. Page one of three. Arizona screen recorder. And pager. Arizona screen recorder. Open door button. Out of pager.
फ़िलहाल आज के लिए तो इजाज़त दीजिए, लेकिन तब तक ऐप को इंस्टॉल करें, इंस्टॉल किया है तो अपडेट करें, और अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो प्ले स्टोर में जाके कमेंट करें, इससे भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो रेटिंग्स दे दें, फाइव स्टार दे दीजिएगा अगर अच्छा लगे बहुत ज़्यादा तो, नहीं तो ज़ीरो स्टार तो होता नहीं है, वन स्टार बहुत ख़राब अगर लगे तो, टू स्टार थोड़ा ठीक, three star average, four star ठीक ठाक अच्छा, और फाइव स्टार तो फाइव स्टार है ही। अब बस आपके हाथ में, अब आप <laughs> कौन सा स्टार देना चाहते हैं। रिकॉर्डिंग क्लब का उद्देश्य आप जानते हैं, पढ़े पढ़ाएं, कुछ सीखें और सिखलाएं। हम इसी भावना के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर भी आप चाहे हमारा ही प्रोग्राम हो या मन की आंखों से कार्यक्रम हो या फिर विभिन्न जो मंथली वर्कशॉप्स हैं उन सबको देख सकते हैं, सुन सकते हैं और कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं।
List. Selected.
और सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सुझाव दें, हमें बताएं कि हम और क्या कर सकते हैं और हमें क्या करना चाहिए, रिकॉर्डिंग क्लब कहाँ गलत कर रहा है, क्या सही कर रहा है।
36% progress bar. Selected. 21 51 37 can be recorded. Record. Button. 1750. Record. Button.
आप सबके सुझावों के बिना अधूरा है। आप रिकॉर्डिंग क्लब के ऑफिस में फ़ोन करें सोमवार से शनिवार सुबह ग्यारह से शाम छः बजे तक। नंबर है double seven three seven eight six eight six five nine. Number repeat कर देता हूँ, double seven three seven eight six eight six five nine. और इस नंबर पर आप कभी भी व्हाट्सअप मैसेज भी कर सकते हैं। आप बुक्स रिकॉर्ड करवाने के लिए बुक्स प्राप्त तो अब ऐप से ही कर पाओगे, लेकिन इस ऐप पर क्या देखना चाहते हो इस सब के लिए आप अपने सजेशंस दे सकते हो। ऐप में और क्या-क्या फीचर्स आने चाहिए, कौन-कौन सी बुक्स आनी चाहिए, इस सब के लिए हमें आप सबका इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं फिर किसी और मैसेज में। बहुत बहुत धन्यवाद।
Selected. Record. Button.